हेलो एंड welcome friends, मैं रमन हाजिर हूं आपके लिए नई और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर। फ्रेंड्स आज की ये वाली वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है। फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में मैं आपको Google Drive के बारे में डिटेल में बताने जा रहा हूं कि भाई Google Drive क्या होती है, क्या हम इसके बेनिफिट देखने के लिए मिलेंगे, कौन कौन सी इसकी हिडन ट्रिक्स है जो हमारी लाइफ में हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट दे सकती हैं। तो फ्रेंड्स Google Drive के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड्स आपने इस वीडियो को पूरा देखा तो आज के बाद आपको Google Drive से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर फ्रेंड्स फिर भी आपको कोई ना कोई दिक्कत आ रही है तो आप मेरे को नीचे comment करना, मैं आपको पूरा डिटेल में बता दूंगा। वैसे फ्रेंड्स आप इस वीडियो को पूरा वॉच करना, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो चलिए फ्रेंड्स बिना टाइम वेस्ट के चलते हैं फ़ोन की स्क्रीन पर। इसमें फ्रेंड्स आप पीसी में भी सेम टू सेम ऐसी ट्रिक्स भी वर्क करेंगी और फ़ोन में भी ऐसी वर्क करेंगी। तो चलिए फ्रेंड्स चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर हम सबसे पहले अपने ड्राइव वाली ऑप्शन को ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स हमारे पास कुछ तरीके का यहाँ पर इंटरफेस आ जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ पर सबसे पहले इसके बेसिक पार्ट्स के बारे में बता देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप कोई भी टॉपिक को यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो आईडी है उसका आपको यहाँ पर लोगो यहाँ पर शो हो जाएगा। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे पास थ्री डॉट आ जाते हैं। अगर मैं यहाँ पर थ्री डॉट पर ओके कर देता हूँ तो कुछ इस तरीके का फ्रेंड्स इंटरफेस यहाँ पर हमारे सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर फ्रेंड्स हमारे पास रिसेंट पर आ जाएगा। जो चीज़ें अभी आपने रिसेंट में देखी है वो चीज़ें यहाँ पर अभी हमारे पास शो होगी। उसके बाद फ्रेंड्स जो चीज़ें हमारे हमने यहाँ पर ऑफलाइन कर रखी है, यहाँ पर अगर आप उसे डाउनलोड कर लेते हैं किसी भी चीज़ को तो उसे आप ऑफलाइन देखना चाहते हैं बाद में, तो आप यहाँ पर ऑफलाइन वाले में जाकर उसे देख सकते हैं। बिन फ्रेंड्स यहाँ पर ये एक रिसाइकल बिन की तरह काम करता है यहाँ पर। उसके बाद हमारे पास आ गया एक बैकअप की ऑप्शन। बैकअप में फ्रेंड्स अगर ये देखिए यहाँ पर आप अपने फ़ोन का बैकअप लेना चाहते हैं जिस फ़ोन में आपकी ड्राइव है, ये देखिए मेरे पास यहाँ पर Redmi Note 9 Pro में अगर मैं यहाँ पर इसका बैकअप लेना चाहूँ तो मैं यहाँ पर इसका बैकअप ले सकता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स हमारे पास कुछ इसकी बेसिक सेटिंग आ गई, मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर मैं इसे अगर अपडेट करना चाहूँ तो यहाँ पर मेरे पास यहाँ पर मुझे सौ जी बी तक देखने के लिए मिल जाएगी। इसके लिए फ्रेंड्स ये इसका प्रीमियम प्लान होता है, इसके लिए हमें यहाँ पर इसे पे करना पड़ता है। मैं फ्रेंड्स आपको रिकमेंड करता हूँ कि भाई आप इसे पे मत करना, आप ऐसे ही अपनी तीन चार जीमेल आईडी क्रिएट कर लो और उससे से ही आप पंद्रह पंद्रह जी बी डाटा ले सकते हैं। उसके बाद ये देखिए फ्रेंड्स ये इसकी कुछ नोटिफिकेशन की या थीम की इसकी कुछ बेसिक सेटिंग्स है। अगर मैं यहाँ पर थीम वाले पर ओके करते तो ये देखिए यहाँ पर हमारे पास लाइट मोड और यहाँ पर डार्क मोड आ जाता है। मैं यहाँ पर लाइट वाले पर ओके कर देता हूँ। तो उसके बाद फ्रेंड्स जो नीचे है हमारे पास ये देखिए डाटा यूजेस, तो यहाँ पर मैंने वाईफाई पे कर रखा है। अगर फ्रेंड्स आपके पास वाईफाई नहीं है तो आप यहाँ पर इसे ऑफ़ कर देना और अपने मोबाइल डाटा से ही आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। बहुत से भाई फ्रेंड्स कहते हैं कि भाई मेरे पास कोई डाटा Google Drive में सेव नहीं हो रहा या मेरी Google Drive से कोई भी चीज़ डाउनलोड नहीं हो रही, तो वो फ्रेंड्स यहाँ पर आप उसी सेटिंग को कर लेना, इसको आप यहाँ पर ऑफ़ कर देना, तो फिर आपके मोबाइल डाटा से भी होने लग जाएगा।
उसके बाद फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट फ्रेंड्स हमारे पास ये देखिए यहाँ पर स्टोरेज का, ये देखिए मेरे पास यहाँ पर पंद्रह जी बी यहाँ पर स्टोरेज है और यहाँ पर मैंने पैंतालीस एम बी यहाँ पर यूज़ की है। ये फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पर बाय स्टोरेज के आगे अगर आप यहाँ पर स्टोरेज लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर इसका प्रीमियम प्लान है वो यहाँ पर लेना पड़ेगा। उसी से फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसकी जो स्टोरेज है उसे इंक्रीज़ कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स बात कर लेते हैं इस नीचे वाले के बारे में। तो सबसे पहले फ्रेंड्स हमारे पास यहाँ पर आ गई होम की ऑप्शन। होम में फ्रेंड्स जो भी मेरे पास मेरी चैट है या जो भी मेरे पास मेरी पिक्स है तो वो सभी यहाँ पर मेरे पास शो हो जाएंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स सबसे पहले मेरे पास ये देखिए यहाँ पर चैट है ये मेरी। तो उसके बाद ये देखिए मेरे पास यहाँ पर पिक्स वगैरह शो हो रही हैं। उसके बाद फ्रेंड्स स्टार के ऑप्शन के बारे में हम बाद में बात करेंगे। उसके बाद फ्रेंड्स बात कर लेते हैं शेयर के बारे में। तो शेयर्ड में फ्रेंड्स जो पिक्स आपने किसी को भी शेयर की होगी या आपने किसी की शेयर की हुई पिक रिसीव की होगी तो वो सभी फाइल्स फ्रेंड्स आपके पास यहाँ पर शेयर्ड वाले ऑप्शन में यहाँ पर शो होंगी। उसके बाद फ्रेंड्स चलते हैं यहाँ पर फाइल्स वाले ऑप्शन में। तो फाइल्स वाले ऑप्शन पे ही देखिए यहाँ पर हमारे पास कुछ इस का इंटरफेस आ जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप चाहते हैं कि भाई मेरे को इस तरीके से शो ना हो तो आप यहाँ पर इन थ्री डॉट पर भी क्लिक कर सकते हैं और आपको कुछ इस तरीके से यहाँ पर शो होने लग जाएंगे। देखिए सभी पिक्स इस तरीके से आपको यहाँ पर शो होने लग जाएंगी। उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको कुछ और बताना चाहता हूँ। ये देखिए जैसे कि अब यहाँ पर मैं प्लस वाले पर ओके कर देता हूँ इस वाले पर, तो मेरे पास यहाँ पर ये सिक्स ऑप्शन यहाँ पर और आ जाती हैं। सबसे पहली ऑप्शन मेरे पास यहाँ पर आ गई फोल्डर की। अगर मैं यहाँ पर ओके कर देता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर मैं एक अपना नया फोल्डर यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पर मैं इसका रीनेम कर लेता हूँ, तो मैं यहाँ पर रमन लिख लेता हूँ। रमन के नाम में मैंने यहाँ पर एक ये देखिए यहाँ पर एक फोल्डर क्रिएट कर लिया। उसके बाद फ्रेंड्स सेकंड पर चलते हैं। तो सेकंड हमारे पास आ गई अपलोड की। अगर आप किसी भी फोल्डर में कोई भी चीज़ अपनी अपलोड करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। जैसे कि फ्रेंड्स मैंने भी यहाँ पर क्लिक किया तो यही मेरे पास यहाँ पर मेरे फ़ोन की गैलरी ओपन होगी और यहाँ से मैं किसी भी चीज़ को ऐड कर सकता हूँ। तो उसके बाद अगर यहाँ पर चलते हैं थर्ड वाले पर तो यहाँ पर हम स्कैन कर सकते हैं। उसके बाद हमारे पास फोर्थ नंबर पर डॉक्यूमेंट की ऑप्शन आ जाती है और फिफ्थ नंबर पर हमारे पास गूगल शीट्स की ऑप्शन आ जाती है। ये फ्रेंड्स कोई खास नहीं है, ये मैंने आपको बता दिया। उसके बाद फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर थ्री डॉट पर चले जाते हैं तो यहाँ पर भी हमारे पास बहुत सारी ऑप्शंस यहाँ पर आ जाती हैं। सबसे पहले तो हमारे पास यहाँ पर अपने फोल्डर का नाम आ जाता है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर हमारे पास आ जाता है शेयर की ऑप्शन। थर्ड नंबर पर हमारे पास आ जाते हैं मैनेज पीपल्स एंड लिंक। तो फ्रेंड्स मैं यहाँ पर आपको रिकमेंड करूँगा कि जब भी आपको किसी को कोई भी चीज़ शेयर करनी हो तो आप यहाँ पर इस पर ओके कर देना, मैनेज पीपल्स एंड लिंक। तो यहाँ पर मैं ओके कर देता हूँ। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको ये देखिए यहाँ पर मेरे पास लिंक आ रहा है। यहाँ पर मैं अगर चेंज पर ओके कर देना चाहता हूँ तो ये देखिए यहाँ पर चेंज पर ओके करने के बाद मेरे पास कुछ तरीके के यहाँ पर इंटरफेस ओपन हो गए।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पर कर रखा है कि भाई सिर्फ वही बंदा इसे देख सकता है जिसको मैंने ये वाली चीज़ सेंड की है। उसके बाद सेकंड पर हमारे पास आ गया व्यूवर्स, कि इसे कोई भी देख सकता है जिसको मैंने सेंड किया है वो इसे देख सकता है। उसके बाद हमारे पास ऑप्शन आ गई एडिटर की। अगर मैं यहाँ पर एडिटर वाले पर ओके कर देता हूँ तो वो आदमी इसमें कोई भी चेंजेस कर सकता है जिसको कि मैंने ये वाली फाइल सेंड की है। तो ये है फ्रेंड्स कुछ इसकी बेसिक सेटिंग्स जो मैंने आपको भी बता दी। तो उसके बाद फ्रेंड्स चलते हैं नेक्स्ट पर। ये देखिए यहाँ पर हमारे पास ऐड टू स्टार आ गया। तो मैं अगर यहाँ पर ओके कर देता तो ये कि हमारे फोल्डर पर यहाँ पर स्टार लग गया। तो नीचे भी फ्रेंड्स ये देखिए हमारे पास एक स्टार है। अगर मैं यहाँ पर इस वाले स्टार पर ओके कर दे तो ये कि हमारे पास सिर्फ वही फोल्डर शो होंगे जिस पर हमने यहाँ पर स्टार लगाया है। तो उसके बाद ये देखिए हमारे पास कॉपी लिंक की ऑप्शन आ गई। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर रीनेम की ऑप्शन आ गई। यहाँ पर हम अपने फोल्डर का जो नाम है वो चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड जो इसका सबसे मेरे को बेस्ट इसका लगा वो मेरे को यहाँ पर लगा चेंज कलर का। अगर मैं यहाँ पर चेंज कलर वाले पर ओके करता तो मैं यहाँ पर अपने फोल्डर का कलर चेंज कर सकता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पर अभी फोल्डर का कलर देखिए यहाँ पर चेंज कर दिया, यहाँ पर मेरे फोल्डर का कलर चेंज हो गया। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मेरे पास ये देखिए यहाँ पर अगर हम शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हैं वो हम यहाँ पर हो जाएगा। यहाँ पर हम अपने इस फोल्डर को मूव कर सकते हैं, मूव हो जाएगा। यहाँ पर हमारे पास अपने फोल्डर की सभी डिटेल आ जाएंगी। उसके बाद फ्रेंड्स ये हमारा ये फोल्डर हमारी होम स्क्रीन पर चला जाएगा और सबसे नीचे हम इस फोल्डर को यहाँ पर इससे रिमूव कर सकते हैं। इससे हमारा फोल्डर है वो यहाँ पर से रिमूव हो जाएगा। तो ये फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर आपको यहाँ पर सभी इसके बता दिए कि आपको इसे शेयर कैसे करना है और यहाँ पर इसे कौन-कौन सी बातों का आपको ध्यान रखना है। अब फ्रेंड्स अगर आपने वीडियो को अभी तक देखा है तो मैं अभी आपको कुछ बोनस टिप्स यहाँ पर और बता देना चाहता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि फ्रेंड्स मैंने अभी यहाँ पर अपना व्हाट्सएप पर अभी अपना चैट यहाँ पर ओपन कर रखी है। तो मैं यहाँ पर अगर यहाँ पर थ्री डॉट पर ओके कर देता हूँ तो उसके बाद फ्रेंड्स मेरे को यहाँ पर जाना है मोर की ऑप्शन पर और उसके बाद यहाँ पर हमें जाना है एक्सपोर्ट चैट पर। अगर मैं यहाँ पर कर देता हूँ तो जो मेरी ये वाली चैट है, ये देखिए मैंने यहाँ पर इंक्लूड मीडिया यहाँ पर ओके कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स ये वाली जो मेरी चैट है वो मैं अपनी अभी Google Drive में यहाँ पर सेव कर रहा हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर मैं अभी यहाँ पर कर देता हूँ सेव टू ड्राइव। तो यहाँ पर ओके करने के बाद ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो मेरी चैट है वो भी मेरी ड्राइव में सेव हो रही है। ये देखिए यहाँ पर मैं भी फोल्डर को सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पर रमन नाम के फोल्डर को यहाँ पर सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद मेरे को यहाँ पर सिंपली सेलेक्ट के बटन पर ओके कर देना है। उसके बाद यहाँ पर सेव, तो अभी ये हो रहा है यहाँ पर, ये देखिए। तो ये फ्रेंड्स अभी मेरी सारी चैट यहाँ पर सेव हो गई, मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो ये यहाँ पर फ्रेंड्स मेरी सारी चैट यहाँ पर शो हो गई। ये देखिए यहाँ पर मैंने यहाँ पर सारी मेरी चैट यहाँ पर सेव हो गई।
ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर अभी मेरी जो भी मेरे पास मेरी चैट थी वो देखिए सारी चैट यहाँ पर अभी मैंने सेव कर ली और सारी पिक्स ये देखिए मेरे पास यहाँ पर अभी आ गई। सो फ्रेंड्स, आई होप आज की ये वाली वीडियो आपके लिए कुछ ना कुछ नॉलेजफुल रही होगी। Thanks for watching, have a nice day. Waheguru ji का खालसा, श्री वाहिगुरू जी की फतेह।